तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम देखेंगे इंटरनेट से एयर टिकट कैसे बुक करते हैं। तो कभी भी हमें हवाई जहाज़ का टिकट बुक करना हो तो कैसे करेंगे, तो आइए मैं आपको स्टेप बाय स्टेप बता बताता हूँ। सबसे पहले ब्राउज़र ओपन करेंगे। ब्राउज़र ओपन करने के बाद आपको यहाँ पे जाना है और यहाँ लिखना है सर्च इंजन वेबसाइट। जैसे हमने लिख दिया गूगल डॉट कॉम। यहाँ पे जाने के बाद फिर यहाँ पे हम सर्च करेंगे हमें किस चीज़ की टिकट बुक करनी है, फ़्लाइट की। दे दिया हमने फ़्लाइट टिकट बुकिंग। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास बहुत सारी वेबसाइटें आ जाएगी। जैसे यहाँ पर हैप्पी इजी गो डॉट कॉम, उसके बाद clear trip dot com, going Digo dot in, उसके बाद easy my trip dot com. तो इस तरह से बहुत सारी वेबसाइटें हैं। तो यहाँ पे जा कर के मैं यहाँ पे एक वेबसाइट चूज करता हूँ मेक माई ट्रिप डॉट कॉम। जहाँ तक आपने सुना होगा इसके बारे में। तो जैसे ही मैं इस पर क्लिक करूँगा तो ये वेबसाइट हमारी ओपन हो जाएगी। ओपन करने के बाद यहाँ पे लिखा है न्यू दिल्ली। यहाँ से हमें सर्च करना है कि कहाँ से जाना है। दे दिया हमने फ्रॉम में न्यू दिल्ली टू, तो मुझे जाना है मुंबई। तो यहाँ देखिए सेकंड नंबर पे यहाँ पे दिखा है मुंबई इंडिया में, इस तरीके से। उसके बाद यहाँ पे है डिपार्चर, कौन से डेट में जाना है, दे दिया मैंने जनवरी में। देखिए यहाँ पे किराया भी साथ साथ दिखा रहा है, मैं दे दिया थर्टी फर्स्ट, मुझे जनवरी में थर्टी फर्स्ट को जाना है। उसके बाद कोई रिटर्न करना हो मतलब वापसी का, तो वो भी आप ले सकते हैं। तो मैंने सिर्फ जाने जाने का ले लिया। उसके बाद यहाँ पे हमारे पास क्लास है, किसमें बुक करना है, इकोनॉमिक है, प्रीमियम इकोनॉमी है और बिजनेस है। तो नॉर्मल जो होता होता है हमारा इकोनॉमी, तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया और यहाँ से कर दिया सर्च। सर्च पे जैसे ही क्लिक करूँगा तभी प्रोसेस में हमारा ये देखिए, तो हमारे पास सारे थर्टी फर्स्ट को जितनी फ्लाइट जाती है हमारे पास यहाँ पे नाम, फ्लाइट का नाम, उसके बाद उसकी टाइमिंग कितने बजे चलेगी और कितने बजे पहुंचाएगी, और इसका है ड्यूरेशंस कितने टाइम में पहुंचाएगी। और यहाँ पे लिखा होता है कितने स्टॉप कहीं पे रुकेगा या नहीं रुक, नहीं रुकेगा। यहाँ पे लिखा है नॉन स्टॉप, मतलब डायरेक्ट न्यू दिल्ली से खुलेगी और सीधा एयर मुंबई एयरपोर्ट पे हमें वहाँ पे उतार देगी। तो इस तरीके से हम यहाँ पे देख, देख सकते हैं इनकी इन्फॉर्मेशन। ये देखिए यहाँ पे स्पाइस जेट है, ये अलर्ट टाइमिंग है यहाँ पे, ये है तीन पचास की, ये है सात पैंतालीस रात के पौने आठ बजे। तो इसमें से जो भी आपका टाइम सूटेबल होता है आपको उसे सेट करना है। जैसे मैंने दे दिया यहाँ पे रात के नौ पैंतीस और ग्यारह पचास, ये दो घंटे पंद्रह मिनट, तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया। तो बुक पे जैसे ही क्लिक करेंगे तो फिर हमारा प्रोसेस चलेगा।
ये देखिए, तो यहाँ पे हमें टोटल दिखा दिया, कुछ अलग से हमारे पास ये हमारा बेस फेयर हो गया, बेस एंड सरचार्ज लगा करके ये टोटल ग्रैंड टोटल अट्ठाईस सौ बानवे रुपये। तो यहाँ पे देख सकते हैं ये सब आपका डिटेल यहाँ पे आ रहा है। उसके बाद यहाँ पे trip cancel, cancellation, flight delay, ये सब कुछ अलग से फीचर्स है, तो इससे आपको क्लिक नहीं करना। मैं आ गया सीधा यहाँ पे कॉन्टेक्ट इन्फॉर्मेशंस, यहाँ पे जाना है और यहाँ पे क्लिक करना है। उसके बाद ईमेल एड्रेस, अगर आपका अकाउंट पहले से बना हुआ है तो आप यहाँ पे क्लिक कर सकते हैं, अगर नहीं बना है तो आप यहाँ पे क्लिक करके कंटिन्यू एज ए गेस्ट पे जा सकते हैं। तो जो भी आप टिकट बुक करेंगे तो जो भी आपने यहाँ पे ईमेल आईडी दिया हुआ है उस पर आपका टिकट कुछ मिनट के बाद ऑटोमेटिक आ जाएगा टिकट बुक करने के बाद। तो यहाँ मैंने अपना ईमेल आईडी डाल दिया और यहाँ करेंगे कंटिन्यू एज गेस्ट। जैसे ही मैं उस पर क्लिक करूँगा यहाँ से बोले adult one first, first person का यहाँ पे नाम लिखे, तो मैंने यहाँ लिख दिया जैसे अपना नाम इस तरीके से। यहाँ पे जेंडर देना है। उसके बाद कॉन्टैक्ट नंबर, तो कॉन्टैक्ट नंबर मैंने डाल दिया मैंने यहाँ पे इस तरीके से, और यहाँ करना आपको कंटिन्यूस। अभी हमारा प्रोसेस में है, ये देखिए, तो ये हमारा लास्ट ऑप्शन होता है। और यहाँ पे हमारे पास अलग अलग ऑप्शन है, जैसे credit card, debit card, net banking, mobile wallet. तो जैसे भी पेमेंट करना है यहाँ पे आप कर सकते हैं। तो ये देखिए, मैं यहाँ पे लास्ट में दिखा रहा है हमारे पास नई दिल्ली से आपका ये मुंबई तक जाएगा, और उसके बाद कौन से एयरपोर्ट, एयरप्लेन कौन सा हमारा स्पाइस जेट, ठीक है। उसके बाद दिल्ली, दिल्ली एयरपोर्ट से खुलेगा और ये आपका नॉन स्टॉप और जाएगा कहाँ तक, बी ओ एम यानी कि मुंबई एयरपोर्ट पर। उसके बाद यहाँ पे बस नाम दिखा रहा है, ये देखिए। उसके बाद दिखा रहा है मेल, ठीक है, जो भी आपने दिया था अपने पैसेंजर का नाम। उसके बाद ईमेल आईडी और फ़ोन नंबर। तो हमने यूज किया था क्या, एज ए गेस्ट। तो जो भी आपने यहाँ पे ईमेल आईडी दिया हुआ है, लास्ट में पेमेंट करने के बाद आपका जो टिकट होगा आपके इस ईमेल आईडी पे आ जाएगा। उसके बाद यहाँ दिखा रहा है आपका सब टोटल, तो टोटल आपका इतना बनता है, और यह है डोनेट टू एज कॉस्ट, तो ये पाँच रुपये ऑटोमेटिक इसमें ऐड हो जाता है, और कन्वेंस फी भी यहाँ पे अलग से लगा जाती है। यानी कि टोटल हमारा किराया जो है हो गया वो हो गया थ्री वन सिक्स टू, तीन हज़ार एक सौ बासठ रुपये। तो टोटल हमें इतना पे करना है। तो पेमेंट करने का ऑप्शन हमारे पास आए हुए हैं, तो जैसे भी आपको पेमेंट करना होगा यहाँ पे चूज करेंगे। जैसे सपोज मुझे डेबिट कार्ड से करना है तो मैंने इस पर क्लिक कर दिया।
उसके बाद यहाँ पे कार्ड नंबर, तो कार्ड नंबर आपको डालना है। उसके बाद कार्ड होल्डर का नाम, तो जो भी नाम होगा यहाँ पे डाल देंगे। फिर यहाँ पे आपका एक्सपायर डेट, उस कार्ड का एक्सपायर डेट क्या है वो डालना है आपको। और यहाँ पे सीवीवी नंबर, तो आपने देखा होगा जो भी आपका डेबिट कार्ड होता है उसके बैक साइड में लास्ट में थ्री डिजिट वो देखना है आपको और यहाँ पे टाइप करना है। तो मैंने यहाँ पे थ्री डिजिट टाइप कर दिया। उसके बाद यहाँ पे करेंगे मेक पेमेंट। तो मेक पेमेंट करने के बाद आपके मोबाइल पर एक ओटीपी आएगा बैंक से, तो बैंक का ओटीपी डालने के बाद आपका पेमेंट कट जाएगा और टिकट आपका बुक हो जाएगा। तो बुक करने के बाद आपको दिखा देगा कि your ticket has been receive fifteen या थर्टी मिनट आफ्टर, यानी कि 10 से 15 दिन मिनट या फिर आधे घंटे में आपके मेल पर आपका टिकट ऑटोमेटिक आ जाता है। ठीक है, तो इस तरह से आप यहाँ पे एयर टिकट आसानी से बुक कर सकते हैं। तो आज के इतना ही। हमारे चैनल को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए और शेयर करिए। अगर आपको कोई प्रॉब्लम्स आती है हमारे कमेंट बॉक्स में डालिए, आपको हंड्रेड परसेंट उसका आंसर देंगे। थैंक्स।